फाइनली मिने जो और्ध करे dni वो आगे है मैं इसको खोल के दिखाती हैं कि यह क्या है आप लोग सोच रहे होंगे पता निइ क्या ओर्ध करी है मैंने यह मेरी फर्स्ट ओर जो मैंने खुट इसको ब्लेड को इसे से खोलते हैं इसको कि दरस्तानी किसी एक तरफ से काण लेते हैं चलो कर दो खंग कर दो को दो कर दो दो ही दो काई देनक तो घ्यूचरों कईने फितल दितल खो भुखरों में दो खंग कर दो कि इसके अंदर बस यही सब है कागस के ठुकड़े मैंने मंगवाई है यह एटी शलीशन की थर्टी नींच फ्लेक्सेबल ट्राइपॉड है यह मेरे पास नहीं थी एक बड़ी वाली है उससे मैं हर टाइम क्यारी तो नहीं कर सकती इसलिए मैंने यह मंगवाली है मुझे इसकी प्राइस पड़ी चार सो आट और पांच रुपे एक्स्टर चार्ज इसको अब इधर उधर भी बैंड कर सकते हो इसको अब इसको बैंड कर सकते हो इससे भी कहें भी आप इसे वीजिली यूज कर सकते हो इसको अब इधर उधर मूब्मेंट कर सकते हो इसको अब इसको लगा कर देखते हो लग गई है यह क्या है अच्छा तो इससे अब इसको कंट्रोल कर सकते हो इधर या इधर इधर और ऐसे इसको टाइट कर सकते हो जहां आप इसको टाइट करोगे यह भी टाइट हो जाएगी अच्छी है अच्छी अच्छी एक्स्प्लेण तो नहीं कर सकते बट मुझे जो समझ में आ रही है वही बता रही हूं इससे मैं ट्राइक करने के बाद आपको बताऊंगे कि यह कैसी है कैसी क्योंकि अभी तक मैंने आइसी ट्राइपोड को यूज नहीं करी है तो नेक्स वीडियों इससे सूट करेंगे फिर मैं बताऊंगे कि यह कैसी है आज के लिए इतना ही अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा और मेरे चैनल को भी सब बहुत मैंनत लगती है अगर सब्सक्राइब नहीं पढ़ता है तो बहुत बुरा लगता है जो भी आप लोग समझ सकते हैं बिगिनर हूं पर सीख रही हूं ठीक है आज के लिए इतना ही मैं यूज करके बताऊंगी इसको यह कैसी है नहीं है मुझे कैसी लगी तो आज के इतना ही